hello doston, welcome to Anshu'sCreation। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, ये है MasalaMushroom। तो आज मैं आपसे MasalaMushroom की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और इसको बनाना बहुत ही इजी है, बहुत कुछ ज़रूरत नहीं पड़ती इसको बनाने में और बहुत जल्दी बन जाती है। और आपको पता है Mushroom के बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये हमारे हार्ट को बहुत ही स्वस्थ रखता है और स्किन को भी बहुत हेल्दी रखता है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ, यहाँ मैंने Mushroom लिया है दो पैकेट, जो पैकेट में आती है। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। मैंने कोशिश की थी लंबे लंबे स्लाइस में काटने को, पर जो टूट गए उसको मैंने ऐसे ही टुकड़ों में भी काट लिया है। और यहाँ देखिए कुछ लहसुन मैंने खड़ी भी रखी है बारीक काट के, दो मिर्ची, एक इलायची, दो लौंग, थोड़ी सी जीरा, कसूरी मेथी, तेज़पत्ता। और यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। ये मिर्ची, थोड़ी सी ब्लैक पेपर, ये देखिए धनिया पाउडर, ये हल्दी पाउडर और ये है किचन किंग। तो और ये है टमाटर, बड़े साइज़ का था। और यहाँ मैंने जिंजर गार्लिक का पेस्ट भी लिया है। अदरक मैंने ऐसे ही क्रश कर लिया था। और एक तरफ मैंने फ्रेंड्स पैन को भी चढ़ा दिया है और उसमें मैंने सरसों तेल यूज़ किया है। क्योंकि मैं फ्रेंड्स पनीर में तो सब्जी के ऊपर है, पनीर में मैं रिफाइंड ऑयल भी यूज़ करती हूँ, पर अभी मैंने यहाँ सरसों तेल ही लिया है। तो गैस को कर दिया ऑन। तो जब तक हमारी तेल गरम होती है थोड़ा सा कर लेते हैं वेट। अब देखिए हमारी तेल गरम हो चुकी है। इसमें हम डाल देंगे सारे जो मैंने मसाले आपको दिखाए थे, खड़े मसाले, जैसे तेज पत्ता हो गई, खड़ा जीरा हो गया, दो लाल मिर्ची, एक इलायची, दो लौंग, ये सब मैं डाल दूंगी इसमें। ये है खड़ा जीरा। यहाँ मैं फ्रेंड्स गार्लिक भी यूज़ कर रही हूँ खड़ी, मैंने ऐसे बारीक बारीक काट लिया है क्योंकि गार्लिक की क्रंचनेस अच्छी लगती है। और मैंने पेस्ट भी यूज़ किया है जो मैंने भी आपको दिखाया था। इसको थोड़ा सा लाल कर लेते हैं। तो अब देखिए ये अच्छा खासा ये लाल होने को है। अब इसमें डाल दिया मैंने प्याज और इसको फ्रेंड्स प्याज को हम लोग सुनहरा होने तक थोड़ा सा इसको भूनेंगे।
Mushroom में विटामिन डी बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, तो ओवरऑल Mushroom खाना हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद ही साबित होता है दोस्तों। इसलिए Mushroom के सीज़न में Mushroom हम लोग को जितना हो सके खाना चाहिए। हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को भी ये बहुत ही कंट्रोल करके रखता है, अच्छा रहता है। तो प्याज का रंग चेंज होने को है। अब इस टाइम हम लोग डाल देंगे लहसुन और क्रश किया हुआ गार्लिक। और एक तरफ एंड दूसरी तरफ हम लोग एक कढ़ाई को और चढ़ाएंगे, क्योंकि उसमें हमें Mushroom को फ्राई करना है। तो मैंने दूसरी भी कढ़ाई को दूसरे वाले इस पे चढ़ा दिया है फ्लेम पे। और अब इसमें हम सरसों तेल डालेंगे। तो अभी मुझे दो दो कढ़ाई को देखना है, एक इधर भी और एक उधर भी। प्याज का भी रंग चेंज हो रहा है धीरे धीरे। मैंने उस वाली कढ़ाई पे सरसों तेल डाल दिया है। और इसमें अब लहसुन का पूरे तरह से कच्चापन निकल चुका है, आप देख सकते हैं प्याज भी लाल हो चुका है और लहसुन अदरक भी अच्छे से भुन चुका है। मैं अपने रेगुलर सब्जी में फ्रेंड्स रोज़ सरसों तेल ही खाती हूँ, क्योंकि सरसों तेल बहुत ही हेल्दी होता है खाना कंपैरिजन टू रिफाइन ऑयल। अब इसमें मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर, ये है लाल मिर्च पाउडर, ये सब आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। और ये है जीरा पाउडर। और इसमें मैंने थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर भी लिया था जो कि मैंने डाल दिया है। और किचन किंग masala मैं अभी इसमें यूज़ नहीं करूँगी, क्योंकि ये सब अच्छे से भुन जाएगा तो थोड़ी देर बाद में इसको डालूँगी। और इसको अच्छे से चलाते हैं। उधर हमारा सरसों तेल भी गर्म हो रहा है। तो अब हम Mushroom भी उस वाले कढ़ाई में डाल देंगे।
यदि आप सरसों तेल पसंद नहीं करते, जैसे बहुत लोग होता है सरसों तेल नहीं पसंद करते, तो आप इसको रिफाइन ऑयल में भी बना सकते हैं। ये तो मैंने यहाँ सरसों तेल यूज़ किया है क्योंकि मुझे MasalaMushroom बनाना था। नहीं तो पनीर की बहुत सारी रेसिपी ऐसी है फ्रेंड जिसको हम लोग रिफाइन में या बटर या घी में ही बनाते हैं। तो ये आपकी चॉइस है, आप इसमें रिफाइन से बनाना चाहते हैं तो वो भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो चूँकि mushroom काफ़ी पानी छोड़ता है तो अभी तो उसमें से काफ़ी पानी निकल रहा है, आप देख सकते हैं पानी पानी हो चुका है। तो उसको तो अभी सूखने में बहुत टाइम लगेगा और जब तक पूरी तरह से पानी सूख न जाए तब तक हम उसको ऐसे ही फ्राई करेंगे। और अब मैंने इसमें नमक डाल दिया। नमक मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैं थोड़ा सा नमक इसमें और डालूँगी क्योंकि नमक थोड़ा कम है। गैस का मैंने फ्लेम लो कर दिया है क्योंकि मसाला मैं लो फ्लेम में ही भूनती हूँ। वैसे तो सब लोग मसाला को लो फ्लेम में ही भूनते हैं। और चलिए अब यहाँ ढक्कन लगा देते हैं। आराम आराम से ये जब तक मसाला पकता है तब तक मैं उस वाले पतीले को भी देखती रहूँगी। लेकिन अभी तो इसमें काफ़ी पानी है, आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा पानी है। तो तकरीबन पाँच मिनट के बाद दोस्तों मैंने यहाँ पे लिड को हटाया है और एक एक बार फिर हम लोग इसको चलाते रहेंगे। टाइम टू टाइम इसको चलाते रहना है क्योंकि मसाला हमारे अच्छे से भुन जाना चाहिए। यहाँ मुझे छोटी इलायची दिख रही है, ये ज़रूरी नहीं है, यदि आप इसको निकालना चाहें तो निकाल दें। ऐसे मुझे अभी दिख गई तो मैं निकाल दी, वैसे कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इसको निकाल दें ही। और अब इसमें गया किचन किंग मसाला भी। तो किचन किंग थोड़ा सा भी डालने से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। अब यहाँ थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से चलाएंगे। और देखिए ये काफ़ी हद तक प्याज पूरी तरह से गलने पे है। ग्रेवी अच्छी खासी धीरे धीरे वो बन रही है, मसाला भी हमारा भुन रहा है, इसलिए थोड़ा थोड़ा ही पानी डाल के पहले हम लोग अच्छे से मसाला को भुनेंगे। और सच में ये बहुत अच्छी सब्ज़ी बनती है, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। MasalaMushroom बहुत अच्छी लगती है, बहुत टेस्टी बनती है।
यहाँ हम फिर थोड़ा सा पानी डाल के लीड को लगा देंगे। और एक रिक्वेस्ट है दोस्तों कि वीडियो प्लीज़ एंड तक देखिएगा और अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर दीजिएगा। कमेंट्स आपके हर तरह की मुझे चलेगी। कोई भी सजेशन देना चाहें आप प्लीज़ ज़रूर दीजिएगा। और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए मैंने लीड हटा दी थी और अब इसमें डाल दी टमाटर। तो मैं पाँच मिनट स्टार्टिंग में दोबारा से फिर तीन मिनट निकाल ढक्कन से ढक के हटा हटा के उसको चलाते जा रही हूँ। तो मैं आपको टाइम भी बता रही हूँ, पाँच मिनट, दो मिनट, कभी सात मिनट ऐसे मैं इसको जब तक मसाला अच्छे से भुन ना जाए और ये तेल छोड़ने ना लगे तब तक हम लोग इसको ढक्कन हटा हटा के इसको चलाएँगे और फिर से ढक्कन लगा देंगे। तो ये देखिए अब हमारा mushroom का भी पानी बिल्कुल सूख चुका है और ये देखिए टमाटर भी पूरी तरह से गल चुका है। करछी के सहायता से हम लोग इसको अच्छे से चलाते जाएँगे और मैश करने की कोशिश करेंगे ताकि सारे मसाले टमाटर अच्छे से मिक्स हो जाए। तो आप देखिए यहाँ पूरी तरह से ये मिक्स हो रहा है। तो अब हम अपने भुने हुए mushroom को इसमें डाल देते हैं और इसको डाल के भी दोस्तों हमें फिर से ढक के अच्छे से कम से कम आठ से नौ मिनट तक पकाना है। तो ये मसाले के साथ mushroom अच्छे से देखिए मिक्स हो चुका है। बहुत ही लटपट सी सब्ज़ी बनती है ये। थोड़ा सा पानी मैंने डाला और फिर से लीड लगा के इसको अच्छे से ढक दूँगी ताकि अच्छे से मसाला और mushroom दोनों मिक्स हो जाए। आप थोड़ी सी ग्रेवी पतली चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। और ये देखिए चूँकि सब्ज़ी हमारी लगभग बन ही चुकी है तो हम लोग इसके लास्ट में हम लोग इसमें कसूरी मेथी भी डाल देंगे। और कसूरी मेथी डालने के बाद फ्रेंड्स फिर से लिड लगा के हमें इसमें कम से कम चार से पाँच मिनट फिर से पकाना है। तो ये देखिए पाँच मिनट के बाद मैंने फिर से ढक्कन हटाया और ये देखिए ये कितनी अच्छी दिख रही है, आप देख सकते हैं। बहुत ही लटपट सी सब्ज़ी बन गई हमारी। तो गैस को हमने बंद कर दिया और अब बारी है फ्रेंड सब्जी को मैं एक बाउल में निकाल के आपको दिखाती हूँ। हमारी बहुत ही टेस्टी MasalaMushroom की सब्ज़ी बन के रेडी हो चुकी है। मैं फिर से बोल रही हूँ फ्रेंड्स, एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और चैनल को मेरे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।